मध्य परदेश की धार की बात करते हैं जहां परदेश सरकार की नाकामियों को लेकर बीजेपी की ओर से धिकार अंदोलन किया गया इस अंदोलन में भाजपाईयों द्वारा जम कर कमलास सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई भाजपा का धिकार अंदोलन रेली निकाल घेरा कलेक्टरेट भाजपा कार्यारले से कलेक्टरेट तक निकाली पैदल रेली वोले कॉंग्रेस की जूठी सरकार राहूल गांधी और कमलाथ के खिलाफ लगाए नारे भारती जनता पार्टी ने धिकार आंदोलन किया उदेश्य था परदेश सरकार की नकामियों को जनता के सामना लाना भाजपा ने जिला भाजपा कार्यारले से कलेक्टरेट तक धिकार रेली निकाली कलेक्टरेट में भाजपा कार्यकरताओं ने कॉंग्रेस और राहूल गांधी को लेकर नारे बाजी की क्लेक्ट्रेट में पहले गेट पर सभी को रोक लिया गया इस दुरान बड़ी संख्या में पुलिस बल मौजूद था गेट पर भाजपा नेता और कारे करताओं ने नारे बाजी की उन्होंने मुख्य मंत्री कमलनात पर जूठ बोलने के आरोप लगाए पूर्ट केंद्री मंत्री विक्रम बर्मा ने कहा कि पूरी तरह से जूठ का माहौल बनाया जा रहा है जूठी घोशनाय की जा रही है तबादला मचा रखा है सिर्फ एक ही काम हो रहा है लोगों का तबादला और सिर्फ तबादला किसी को 10,000 तो किसी को 5,000 को मैसे जा रहा है सूची बेजे जाने थी वे अभी तक नहीं बेजे गई अभी कमलात कह रहे हैं कि वो परिक्षन कर रहे है उन्होंने कहा कि एक किसान का 3,000,000 का करजा था लेकिन 12,000 का प्रमाण फत्र मिला है एनोसी नहीं दी जा रही सब कर्ज को लेकर जूठी बाते की जा रही है वर्वा ने आरोप लगाया कि गोलिया चल रही है अरजक्ता का महौल बना हुआ है जिले के दो मंत्री है लेकिन दोनों मंत्रियों के शेत्र में डक्याती हो रही है पुलिस प्रिशासन फेल है क्योंकि उन्हें तबादले का डर है वे समान बांध के रहते हैं डर लगता है कब उनका तबादला हो जाएगा सांसा ने कहा कि कमलात जूठी बाते कर रहे हैं कोई वादा पूरा नहीं किया है सरकार सिर्फ अधिकारियों के तबादलों में लगी है ये सरकार तबादला सरकार हो गई है पूरविधायक रंजुना बगेल ने कहा कि छात्रवास में बच्चों को अभी तक छात्रवृति नहीं मिल पाई वहीं आवास योजना का पैसा बह नहीं डाला जा रहा जबकि मुख्यमंत्री कहा रहे हैं कि 73 दिनों में उन्होंने 54 वचन निभा दिये हैं जो लोगों को भ्रमित करने वाले बयान है भाजपा जलाद्यक्ष राजबरफा ने कहा कि सरकार को परदेश की जनता की कोई चिंता नहीं है बहराल कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ जम कर प्रदेशन और नारे बाजी की गए लेकिन अब देखना यह होगा कि कॉंग्रेस की ओर से बीजेपी द्वारा लगाये आरोपों पर क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है धार से CMN News के लिए दिनेश मिनारा की रिपोर्ट पात रहोंगे के वर उनका खिया जाएगा और इस प्रकार यह एक प्रकार से किसानों के साथ धोका दरी है वो इस बात का रस्ता देख रहे कि आचार समिता एक दो दिन में लग जाए तो केने को हो जागा कि आचार समिता लग गए इसलिए हम पेसा नी डाल पाए जबकि वास्तों में उनका इंटेंशन नहीं है पैसा देने का केंद्र की सरकार छे हजार रुपया प्रतिवर्ष के हिसाब से जो छोटे काश्तकार है उनको देना चाहती है उसकी दो-दो हजार के पहली किष्ट हिंदूस्तान के कई प्रदेशों में डल गई अपना यहां से अभी तक किसानों के सूची ने भीजी आज ये कमल नाजी का वक्तव है कि अभी हम सूची का प्रिक्षन कर रहे है मतलब यह इस दितिये सरकार के कि जान मुझे के टालने का प्रयास कर रहे है तुम खुद देनी रहे हो और केंदर की सरकार देना चाहती है तो उसकी सूची ने भीज रहे हो और कहरे हमको केंदर की जरुति हम दे देंगे इस पिकार युवाओं के साथ धोका हो रहा है यहों को कहरे हम सौधिन का रोजगार देंगे प्रस्रिक्षन किस बात का दिया जाएगा आपको ढोर चलाने का माविशी चलाने का प्रस्रिक्षन दिया जाएगा अब पड़े लिखे लड़के जिन्होंने रेजिस्ट्रेशन किराया है अब वो पश्रू चलाने जाएंगे ये इस ती इनों ने मजाग बना रखा विश्य और किसानों के साथ ये चलावा है और इसलिए इन सब बातों को लेकर आज हम यहाँ पर गहराओ करने के लिए आयत है ताकि कलेक्टर के माध्यम से हम किसानों के और आम जनता के सारी बातों को सरकार तक पहुंचा सके